यार 1 लाख रुपए, 1.5 लाख रुपए, ये ऐसे प्राइस सेगमेंट्स हैं जिसमें आपको वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप्स नहीं मिलते। ये प्राइस सेगमेंट है परफॉर्मेंस लैपटॉप्स की। यार जैसे जैसे नए चिपसेट, लेटेस्ट जनरेशन के GPU आते हैं, वैसे हर साल परफॉर्मेंस के बेंचमार्क भी बदलते हैं। लाइक अभी 6 महीने पहले आपको एक लैपटॉप विद 3060 1,40,000 के आसपास का मिलता था, बट RTX 4000 series के लैपटॉप्स के बाद आपको 1 लाख के आसपास ना 3070 Ti वाले लैपटॉप भी मिलते हैं। सो मेरा कहना यह है कि प्रीमियम प्राइस सेगमेंट में ना परफॉर्मेंस के मायने बदलते रहते हैं। तो ये जो 1 से 1.5 लाख रुपए की प्राइस रेंज है, इससे ऊपर आपको एक लैपटॉप नहीं लेना चाहिए। पीसी बनाओगे तो आप GPU CPU तक चेंज कर सकते हो, बट लैपटॉप्स इतने अपग्रेडेबल नहीं होते। साथ ही आपको कोई भी CPU GPU intensive task करना हो, गेमिंग करनी हो, एडिटिंग करनी हो, एनिमेशन एंड ऑल, इन सब चीजों के लिए 1.5 लाख रुपीस की रेंज के laptops are more than enough. For this video I have listed down 5 best performance laptops जो कि आप अंडर 1.5 लाख खरीद सकते हो। 4000 सीरीज के लैपटॉप्स, लेटेस्ट 13 जनरेशन वाले लैपटॉप सभी इंक्लूड करें मैंने। But first let's talk about a perfect laptop for creators. List का पांचवा लैपटॉप है Asus का ROG Zephyrus G14 laptop. And यार अगर आप ट्रैवल करते हो, कंटेंट क्रिएटर हो, then ये लैपटॉप एक वरदान है आपके लिए। यार एक काफी कॉम्पैक्ट हल्का लैपटॉप है, उसके बावजूद परफॉर्मेंस में कॉम्प्रोमाइज है ही नहीं। वेट बताऊं ना इस लैपटॉप का, वो है 1.6 kg and पिछले Lenovo Legion 5 के आसपास की परफॉर्मेंस ये लैपटॉप आपको निकाल के देता है। 14 इंचेस के फुल HD display के साथ में लैपटॉप आता है। 3 मिली सेकंड्स का लो रिस्पॉन्स टाइम है, 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है एंड कलर एक्यूरेट डिस्प्ले है। ये 100% sRGB आपको मिलती है। Ryzen 7 6800HS chipset इस लैपटॉप में आपको मिलता है। ये चिपसेट यार Ryzen 7 6800H का एक थोड़ा सा कम पावर कंज्यूमिंग चिपसेट ऑप्शन है। परफॉर्मेंस आपको कोई खास कम नहीं मिलती, मोटा मोटा बताऊं then Ryzen 7 की 6800H से आपको लगभग 5-7% कम परफॉर्मेंस मिलेगी इस Ryzen 7 6800HS से। बाकी 16 GB की रैम है, DDR5 RAM है, सिंगल चैनल है, रैम अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB, 1 TB की आपको SSD मिलती है एंड GPU यार 3060 से बेटर है। ये चीज यार मुझे काफी सरप्राइजिंग लगी। RX 6700S GPU इस लैपटॉप में आपको मिलता है। एक 8 GB VRAM वाला GPU है ये। परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल 3060 के बराबर की निकाल के देगा। इन सम केसेस 3060 को ये GPU Surpass भी करता है because of VRAM advantage obviously. यार इस लैपटॉप की सबसे मेन USP portability है भाई। 1.65 kg का लैपटॉप है ये एंड इतना पावरफुल भी है। अगर आप बहुत ट्रैवल करते हो एंड अगर आप कंटेंट क्रिएशन की फील्ड में हो, साथ ही अगर आपको मैकबुक वगैरह नहीं पसंद एंड आपको एडिटिंग के साथ गेमिंग भी करनी है, then ROG Zephyrus G14 1.5 lakh के आसपास बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। मक स्विच वगैरह सब मिलता है इस लैपटॉप में आपको। हीटिंग की बात करें then यार हीट तो ये लैपटॉप होता है बट इतना कुछ ज्यादा हीट भी नहीं होता। मैं इस लैपटॉप को कंपेयर कर रहा हूँ बाकी सेगमेंट के लैपटॉप से, सो उनके कंपेरिजन में यार ऑब्वियसली लैपटॉप हीट होता है because काफी यार कॉम्पैक्ट लैपटॉप है ये। बट अगेन मैं फिर से कहूंगा, अगर आपको एक पोर्टेबल हल्का पावरफुल लैपटॉप चाहिए then ROG Zephyrus G14 1,35,000 का बेस्ट ऑप्शन है। और हाँ दोस्तों, लिस्ट में मैं आपको जितने भी गेमिंग लैपटॉप बता रहा हूँ इन सब की बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, so you can check them out if you are interested. अगर आपको एक proper value for money laptop चाहिए then this upcoming Acer Nitro 5 is for you. ये लैपटॉप आपको 1.5 लाख का नहीं 1 लाख का मिलता है केवल, बट स्पेक्स इस लैपटॉप के कहीं से भी 1.5 लाख रुपए वाले लैपटॉप से कम नहीं लगते। एट ओनली 1 लाख रुपीज ये Acer Nitro 5 आपको RTX 3070 Ti GPU offer करता है। इस लैपटॉप के स्पेक्स इतने अच्छे हैं ना कि 1.5 लाख के लैपटॉप की वीडियो में भी ये लैपटॉप इंक्लूड करना पड़ा मेरे को। बिल्कुल एक फ्यूचर प्रूफ लैपटॉप है ये। गेमिंग करनी है या कोई भी इंटेंसिव टास्क करना है, you can easily go with this GPU। And सही मायने में लैपटॉप्स के लिए एक फ्यूचर प्रूफ GPU की बात करें ना तो वो 3070 Ti है because of its VRAM। And the best part is that इस लैपटॉप में GPU अच्छा देखिए, कॉस्ट कटिंग भी नहीं है। आपको the best in segment GPU के साथ साथ अच्छा CPU भी मिलता है। i7 12650H chipset है, 16 GB की DDR4 RAM है, ये थोड़ी कमी है। 1 TB की आपको Gen 4 SSD मिलती है। एंड इस लैपटॉप का जो display है ना वो इस लैपटॉप के स्पेक्स की इज्जत करता है। आपको 15.6 इंचेस का QHD IPS display मिलता है, रिफ्रेश रेट 165 हर्ट्ज की है एंड 3 मिलीसेकंड्स का रिस्पॉन्स टाइम है। सोने पे सुहागा इस लैपटॉप में मक स्विच भी है। यार nothing more to say. Currently this one is the most value for money laptop option, जो कि for any task 1 lakh rupees का आप ले सकते हो। लिस्ट का तीसरा लैपटॉप है HP omen 16। यार HP की ओमन सीरीज ना बिल्कुल Lenovo की लीजन सीरीज जैसी है, यानी आपको जो भी चीजें HP की ओमन सीरीज में मिलती है वो बिल्कुल टेस्टेड एंड टॉप टियर होती है। display ले लो, स्पेक्स ले लो, इवन thermals ओमन सीरीज के बहुत ही अच्छे होते हैं। 16 इंचेस का एक QHD IPS display ये लैपटॉप आपको ऑफर करता है। रिफ्रेश रेट 165 हर्ट्ज की है एंड 3 मिलीसेकंड्स का रिस्पॉन्स टाइम है। चिपसेट इस लैपटॉप में आपको मिलता है Ryzen 7 6800H, 8 cores and 16 threads वाला चिपसेट है ये। Not that powerful but for majority intensive task ये चिपसेट काफी इनफ है। GPU आपको मिलता है 3070 Ti, TGP 120 watts है, बट ज्यादा TGP से बिल्कुल हीट नहीं होगा लैपटॉप। थर्मल्स बहुत सही है ओमन के। बाकी एक DDR5 build laptop है ये। 16 GB की आपको सिंगल चैनल DDR5 RAM मिलती है। रैम अपग्रेडेबल है अप टू 64 GB, 1 TB की Gen 4 SSD है एंड SSD और HDD दोनों के अपग्रेडेबल स्लॉट्स ये लैपटॉप आपको ऑफर करता है। यार overall it's a really good laptop, but यार चिपसेट इस लैपटॉप की प्राइस को जस्टिफाई नहीं करता। हाँ, GPU इस लैपटॉप में बहुत ही अच्छा दिया हुआ है। अगर आपको एक ऐसा लैपटॉप चाहिए जिसमें you want everything top tier but at the same time balance, then उस केस में ये HP omen 16 आपके लिए है। 1,25,000 के आसपास का ये लैपटॉप आपको कॉस्ट करेगा। लिस्ट का दूसरा लैपटॉप है Acer की प्रीडेटर सीरीज का गेमिंग लैपटॉप। यार Acer की प्रीडेटर सीरीज एक प्रीमियम गेमिंग लैपटॉप सीरीज है and same as HP Omen, Lenovo Legion, thermals वगैरह की चिंता आपको इन लैपटॉप्स पे नहीं करनी होती। बाकी इंक्लूडेड प्रीडेटर Helios आपके लिए तब है जब you want a laptop with best in segment chipset. अगर आपको चिपसेट से ज्यादा काम है, आप एडिटिंग, मल्टीटास्किंग, रेंडरिंग वगैरह करने वाले हो, then उस केस में ये लैपटॉप बहुत अच्छा ऑप्शन है आपके लिए। With i7 13 generation chipset, CPU intensive task इस लैपटॉप पे आराम से होंगे। टू बी स्पेसिफिक इस लैपटॉप में आपको i7 13700HX chipset मिलता है। इस चिपसेट में पूरे 16 कोर्स हैं एंड 24 थ्रेड्स हैं। After offering a good chipset, हालांकि इस लैपटॉप में GPU को लेके थोड़ी कॉस्ट कटिंग है। RTX 4050 GPU ये लैपटॉप आपको ऑफर करता है। 4050 को आप है ना 3060 एंड 3070 के बीच का GPU लेके चलो। नो डाउट पावरफुल GPU है, offers you 6 GB of VRAM, but 3070 Ti से कंपेयर करें then it's not that powerful. But बात वही सेम है, ये लैपटॉप GPU में थोड़ी कॉस्ट कटिंग करके आपको बहुत ही शानदार लेटेस्ट 13 जनरेशन चिपसेट ऑफर कर रहा है। अगेन एक DDR5 build वाला लैपटॉप है। 16 GB की आपको डुअल चैनल DDR5 RAM मिलती है, रैम अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB, 1 TB की SSD मिलती है आपको एंड display यार बहुत प्यारा है। 16 इंचेस का WXGA plus display मिलता है आपको, यानी display फुल HD से बेटर है बट 2K से यार बहुत पीछे। एक IPS panel display है ये, 165 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है एंड 3 मिलीसेकंड्स का है रिस्पॉन्स टाइम। इस लैपटॉप में मग स्विच है, थर्मल्स अच्छे हैं यार, 5th generation के लिक्विड मेटल वाले एरोब्लेड के 3D fans इस लैपटॉप में। थर्मल्स यार ऑब्वियसली अच्छे ही होंगे। मग स्विच आपको मिलता है as it's a Predator series laptop, build भी काफी प्रीमियम है। If you want a laptop जिसमें आपको मेन चीज चिपसेट चाहिए, then this Acer Predator with i7 13 generation chipset is currently the best option. 1,25,000 rupees का ये लैपटॉप आपको मिल जाएगा। लिस्ट का पहला लैपटॉप है अगेन Acer की तरफ से आने वाला एक लैपटॉप। यार I know इस लिस्ट में Acer के 3 लैपटॉप इंक्लूड कर लिए मैंने, बट यार सच में हाल फिलहाल Acer के जितने भी लैपटॉप मिल रहे हैं ना आपको, वो बहुत ही वैल्यू फॉर मनी डील्स है। एंड that's why list का पहला लैपटॉप है Acer का Nitro 16 gaming laptop. ये laptop best of the both worlds है, आपको चिपसेट GPU किसी भी चीज में कॉम्प्रोमाइज नहीं मिलता। लेटेस्ट Ryzen 7 7840HS chipset ये लैपटॉप आपको ऑफर करता है। It's a octa core chipset but i7 13 generation से केवल 5-10% वीक है। मैक्सिमम टास्क के लिए चिपसेट वैसे भी मोर देन इनफ है। GPU आपको इस लैपटॉप में मिलता है RTX 4060, 8 GB की VRAM वाला GPU है ये, but it's far more capable. 16 GB की डुअल चैनल DDR5 RAM ये लैपटॉप आपको ऑफर करता है। रैम अपग्रेडेबल है अप टू 32 GB, 512 GB की SSD है। SSD यार प्री इंस्टॉल्ड काफी कम आई है, बट 2 TB की HDD and 2 TB की ही SSD का एक्सपेंशन स्लॉट इस लैपटॉप में आपको मिल जाता है। 16 इंचेस का WUXGA display है, यानी वही सेम फुल HD से बेटर बट 2K से बहुत पीछे। 165 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है एंड रिस्पॉन्स टाइम आपको मिलता है 7 मिलीसेकंड्स का। यार इस लैपटॉप में सब चीजें बिल्कुल बैलेंस्ड है। Ryzen 7 paired with a 4060, 1.5 lakh के आसपास एक वैल्यू फॉर मनी डील भी मानता हूं मैं। गेमिंग 4K editing कुछ भी करना आपको easily you can do that on this Acer Nitro 16 around 1,35,000 के आसपास का ये लैपटॉप आपको मिलेगा। यार ये थे वो सभी लैपटॉप्स जो कि 1.5 लाख रुपीस की रेंज में बेस्ट डील्स हैं। अपनी ब्रांड प्रेफरेंस एंड अपनी नीड के अकॉर्डिंग इस लिस्ट का आप कोई भी लैपटॉप ले लो, all of these are really powerful machines. इन सभी लैपटॉप्स के लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। From there you can check these out. For now दोस्तों, that's it for today's video and as always I will meet you in the next one.